C.I.E.T. N.C.E.R.D. द्वरप्रस्तुत है कक्षाच्छे की उर्दू की पाठे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम अकलमंद किसान पुराने जमाने में भारत में एक राजा राज करता था ये राजा बहुत रहम दिल था उसके राज में सब खुश थे राजा अपनी परजा की हालत देखने के लिए कभी कभी महल से बाहर निकला करता एक दिन राजा घूमने गया रास्ते में उसे एक किसान दिखाई दिया किसान अपने खेट पर काम कर रहा था खेट बहुत हरा भरा था राजा खेट देखकर बहुत खुश हुआ उसने किसान से बुछा तो किसान एक बात बताओ तुम इस खेट से कितना कमा लेते हो हुजूर एक रुपया रोज के हिसाब से एक रुपया रोज जी एक रुपया रोज कमाते हो क्या करते हो उसका हुजूर चाराने तो रोज खा लेता हूँ और चाराने का कर्ज उतारता हूँ अच्छा और चाराने का कर्ज देता हूँ महाराज और बाकी बचे चाराने तो उन्हें कुवे में फेंक देता हूँ क्या कुँए में भीग देते हो किसान मैं इसका मतलब नहीं समझा मुझे इसका मतलब समझाओ महराज चार आने जो खा लेता हूँ वो मेरे उपर और मेरी बीवी पर खर्च होते है और चार आने का जो कर्ज उतारता हूँ उसका मतलब है मैं अपने माँ और बाप पर खर्च करता हूँ उन्होंने मुझे पालने पोस्ने में जो खर्च किया था वो मुझ पर कर्ज है माराज बहुत सही और चार आने जो कर्ज देता हूँ वो मैं अपने बच्चों पर खर्च कर देता हूँ ताकि जब मैं बूड़ा हो जाओ ना तो वो मेरी खिदमत कर सकें और चार आने कुए में फेकता हूँ तो इसका मतलब है खेरात करता हूँ हुजूर बहुत खूब बहुत खूब हम खुश हुए किसान ये लो भारा इनाम इनाम लाइए हुजूर ये लो ये लो लाइए महाराज अरे किसान जी सुनो जब तक तुम मेरा मूँ सौ बार न देख लो तब तक ये बात किसी को नहीं बताना ने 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 बिलकुल नहीं महाराज बिलकुल नहीं किसान ने वायदा कर लिया राजा अपने महल वापस चला आया अगले दिन उसने ये बात दर्बारियों को बताई दर्बारियों तुमने सारी बातें सुनी तो बताओ किसान की इस बात का क्या मतलब है कि वो चार आने खा लेता है चार आने का कर्ज लेता है चार आने का कर्ज देता है और चार आने कुए में डाल देता है दर्बारियों किसान की इस बात का क्या मतलब है कोई भी उसका मतलब ना बता सका वजीर बहुत होशियार था उसने राजा से कहा सरकार, कल मैं इसका मतलब आपको बता दूँगा अच्छा, बहुत हूँ वजीर उसी दिन उसकिसान के पास गया देखो, देखो भाई, महराज ने मुझे मना किया है मैं जब तक सौ बार उनका मो न देख लूँ तो मैं इसका मतलब नहीं बता सकता कोई तरकीब बताओ, मैं राजा से वादा कर चुका हूँ कि कल इसका मतलब जरूर बताओंगा किसान कुछ देर तक तो सूछता रहा एक तरकीब तो है, तुम मुझे सो अशर्फियां दो मैं तुम्हें ये बात बता दूँगा वजीर उसके लिए तैयार हो गया उसने किसान को उसी वक्त सो अशर्फियां दे दी अगले दिन दर्बार में राजा ने वजीर से किसान की बात का मतलब पूछा तो वजीर ने किसान की बात का ठीक ठीक मतलब बता दिया राजा को किसान पर बहुत घुसा आया किसान दर्बार में आया किसान तुमने हमसे वाइदा गिया था कि किसी को अपनी बात नहीं बताओगे लेकिन तुमने वजीर को सब बता दिया तुमने वाइदा खिलाफी क्यों की सरकार मैंने आपसे वाइदा किया था कि जब तक मैं आपका मुँ सो मरतबा ना देखूं इस राज को किसी को ना बताओं सो मरतबा बगर तुमने तो एक मरतबा भी मेरा मुझा नहीं देखा नहीं सरकार मेरे पास सौ अशर्फियां है उन पर आपकी तज़वीर बनी है महराज मैंने सौ अशर्फियां देखकर ही ये बात बताई थी महराज बहुत खूब बहुत खूब हम तुम्हारी अक्लमंदी से बहुत खूश हुए वह ना? हाँ, तो ये लो इनाम राजा ने उसे सौ अशर्फियां और इनाम में दी किसान खुश-खुश अपने घर चला गया अक्लमंदी किसान अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशय सैयोजन, डौक्टर चमन आरा कलाकार, पर्वेश गोहर, शमाईला पर्वेश और नीरत्शर्मा दोन्यंकन, बटिलेंग लिंडो और शानु मुक्सीम निर्मान सहयोग, तनु गुप्ता निर्मान, निर्देशन वदोनी संपादन, वंदना अरिमर्दन तसा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, महारत